हेलो दोस्तों तो जो ज्वाइनिंग लेटर आज प्रदान किए गए, ठीक है तो आठ को दिए गए हैं, जिन्हें ग्रुप लीडर बोला गया था और बाकी को उनकी पालिकाओं में या नगर निगम में भेज दिए गए। तो एक का मैं प्रारूप आपको बता रहा हूँ और किस तरीके से उसमें क्या क्या होगा, ठीक है। तो ये चंपावत में जो है श्री मुकेश सिंह बोहरा, इनको मिला हुआ है तो वो उसके बारे में बता देता हूँ मैं, एक डेमो जैसा हो जाएगा। तो कनिष्ठ सहायक डाटा एंट्री ऑपरेटर के पद पे अकेंद्रीय सेवा नियमावली 2017 के नियम के अंतर्गत कार्यभार ग्रहण करने की तिथि से दो वर्ष के लिए परीक्षा विधीन होंगे, जैसे प्रोविजनल पीरियड बोलते हैं। उक्त अभ्यर्थी के चरित्र एवं पूर्ववृत्त सत्यापन, मूल शैक्षिक योग्यताओं, प्रमाण पत्रों आदि के परीक्षण में किसी प्रकार का प्रतिकूल तथ्य संज्ञान में आता है तो नियुक्ति तत्काल निरस्त कर दी जाएगी। उपरोक्त अभ्यर्थियों को कार्यभार ग्रहण करने से पहले निम्नलिखित प्रमाण पत्र या प्रपत्र प्रस्तुत करने आवश्यक होंगे। यानी ज्वाइनिंग तभी मिलेगी जब ये चीज़ें हम उनको देंगे। मुख्य चिकित्सा अधिकारी द्वारा निर्गत चिकित्सा प्रमाण पत्र, यानी जो मेडिकल एक बनता है नॉर्मल, दो राजपत्रित अधिकारियों द्वारा चरित्र प्रमाण पत्र, जैसे गेस्टेड ऑफिसर होते हैं, कोई डॉक्टर है या प्रिंसिपल है इंटर कॉलेज के, है ना, तो कोई भी गेस्टेड ऑफिसर के दो अलग-अलग कैरेक्टर सर्टिफिकेट आपको चाहिए। अभ्यर्थी द्वारा राजकीय सेवा के अधीन सेवा के संबंध में घोषणा पत्र और संघ अथवा राज्य की सेवा से पदच्युत न किए जाने का प्रमाण पत्र, ठीक है, एक ये प्रमाण पत्र लिख के भी देना है कि मैं राज्य या केंद्र की सेवा में हूँ या नहीं हूँ और इस सेवा से कभी नहीं हटाया गया हूँ। किसी न्यायालय में कोई हमारे खिलाफ अभियोजन चल रहा है या नहीं चल रहा है, वो सब भी दंडित न किए जाने का एक घोषणा पत्र। फिर है परीक्षा में सम्मिलित होने में किसी प्रकार की अनियमितता, शैक्षिक प्रमाण पत्र में अनियमितता, कूट रचना पाए जाने पर तत्काल निरस्त करने का कोई आपत्ति नहीं होगी। इस संबंध में कोई वाद दायर नहीं किया जाएगा। संबंधित शपथ पत्र, ठीक है, तो एक शपथ पत्र इसका बन जाएगा, एफिडेविट। उपरोक्त नियुक्ति पूर्णतः अस्थायी है, किसी भी समय बिना पूर्व सूचना के समाप्त की जा सकती है। तो देखो, जो जब आप तीन तारीख को अपने अपने पालिका या ये निगम आदि उसमें पता करोगे तो वो आपको जो लेटर देंगे, यही वाला ज्वाइनिंग लेटर देंगे और फिर आपको ये चीज़ें पूरी करके देनी है, तब आपकी ज्वाइनिंग होगी। अब वो आप एक दिन में देते हो, दो दिन में, कितने दिन में, उसके बाद ही ज्वाइनिंग होनी है। तो ये सब चीज़ें, एक तो आपका शपथ पत्र आ गया, ठीक है, और दो कैरेक्टर सर्टिफिकेट, एक मेडिकल का हो गया, है ना, तो ये सब आपको चाहिए। इसके अलावा स्वप्रमाणित मूल शैक्षिक योग्यता अभिलेखों की छाया प्रतियाँ, जैसे एक दो सेट हमने आयोग में दिए थे, तो एक सेट और तैयार करना है छाया प्रति का, जो कि आपका सेल्फ अटेस्टेड होगा, स्वप्रमाणित, वो दे देना है, तो ये भी कोई दिक्कत नहीं है। और ये भी आदेश है कि पंद्रह दिन के अंदर कार्यभार ग्रहण करना होगा।
ठीक है, अब देखो क्योंकि जो आदेश है, जैसे इस वाले लेटर में हम देखें तो 30 सितंबर का इस पर डला है, यानी कि 15 अक्टूबर तक ज्वाइनिंग लेनी है इनको, है ना। तो हमारे वाले में अब बाकी के उसमें मान लो 3 अक्टूबर लिखा है या 30 ही लिखा है, जो भी है उससे भी 15 दिन तक सभी को ज्वाइनिंग ले लेनी है, है ना। ठीक है, तो यही सब है इसमें। तो उम्मीद है आपको समझ आ गया होगा।